मैं थोड़ा तन्वाद करना चौना है कि तुसी आज मैंनू एस सदन विच राष्ट्रपती दे पाशन ते बोलन दा मौका दिता भाई आप रूडी साब मैं उस तर्ती तो होना है जिस तर्ती तो जड़ी तर्ती गुरुआ पीरा पगंबना दी तर्ती है जवाना दी तर्ती है ते किसाना दी तर्ती है ते मैं अपने पाशन देन तो पहला सहिब कमाल गुरु गुबिन सिंग्जी महराजी दा ओ जिड़ा दिता फर्मान दे अशिवावर मुहें एहें शुब कर मनते कब हूना टरू ना टरू हर सो जब जाए लरू निश्चे कर सचे पाश्या दाए फर्मान दे नाल मैं आज एस लोग सबाच बोलन लगें सबापती मैं आपको बताना चाहता हूं मैंने कहा कि मैं गुरुओं की धर्ती और जवानों की धर्ती और किसानों की धर्ती से आता हूं जवानों की बात आज हमारे आदर्मिया राहुल गांदी ने किये हलांकि विपक्ष दुवारा उसको गुमाने का काम किया लेकि राहुल गांदी ने एक बात कही कि अगनी वीर को शहीद का धर्जा इस देश में मिलना चाहिए मैं इसलिए कह रहा हूं सबापती साथ कभी-कभी तो मेरे को लगटा है कि पंजाब को ये हिंदोस्तान की सरकार भूल गई है कभी-कभी मेरे को ये भी मحसूस होता है कि शायद हम हिंदोस्तान के कहीं किसी नक्षे में है जा नहीं जिस परकार से हमारे सरकार का हमारे पंजाब के लोगों की तर्फ विवार है ऐसा हमें मحसूस होता है मैं आपको बताना चाहता हूं सबापती साथ जब हिंदोस्तान के देश के परदान मंत्री जब लाल किले पर जंडा लहराते हैं और मैं घरव से कह सकता हूं कि उस जंडा लहराने में पंजाब के हजारों नौचवान लोगों ने अपनी शहादत दी है यह अफसर इसलिए परापत हुआ है सबापती साथ मैं कहना चाहता हूं सबापती साथ मैं अपने किसान की बात करना चाहता हूं पिछले देश साथ से सबापती साथ पंजाब का किसान देश का किसान आज बड़ी बड़ी बाते की गई आदर्विया मंत्री मोहोदे कहें कि हमने MSP दिये MSP आपने दिये 1967 में कॉंग्रस की सरकार ने किसान के लिए MSP दिया था जब देश मुखा मर रहा था तो पंजाब के लोगों ने इन किसानों ने देश के किसानों ने देश के लोगों का पेट भरने का काम किया आज कोई कोई असान नहीं कर रहा है कि हम उनको MSP दे रहे हैं किसान लीगल गरंटी मांगता है जबापती साब MSP की लीगल ग्रंटी आपको मैं बताना चाता हूँ 700 किसान पंजाब का शहीद हुआ पर मेरी एक आदर्निया हमारी संसत ने उन किसानों की माओं के बारे में ये कहा कि ये तो 100-100 रुपए पे बारे पे लाए हुए लोग है मेरे को शर्म आते हैं इस बारे वो किसान और आज आज वो किसान डिली के बार्डर अपनी बात सुनाने के लिए डिली आना चाहता है क्या डिली देश से अलग है क्या डिली में पंजाब के किसान नहीं आ सकते हमें हर्याना के बार्डर पर रोक कर हमारे पर गोलियां चलाई दा रही है हजारों लोग किसान हमारे वहाँ पर इंजड हुए और कहियों की मृत्यू हो गई, मौत हो गई है लेकिन किसान की लेकिन सरकार की तरफ से गर्मी है 45, 47 डिगरी में बेठा किसान चीच चीचर पुकार रहा है कि हमें MSP की लीगल गरंटी दो हमने दिल्ली जाना है लेकिन उनों को देश है हर्याना की पुलिस को ये देश के ग्रेमंत्री के दुआरा दिया गिया हो देश कि पंजाब का अगर कोई व्यक्ति दिल्ली की तरफ किसान मूँ करेगा तो गोलियों से आपने किसान किसान निदी योजना में आपने बड़ा कोई इनकलाब खड़ा कर दिया आपने कहा कि तीन लाख बीस हजार करोड लोगों को हमने बीस हजार करोड दिया है किसान निदी योजना के तहब मैं पजाब की बात बताना चाहता हूँ अंदोलन के बाद हमारे साथ किस परकार का वेवार हुआ 2019-20 में 23 लाख लोगों को किसान निदी यूजना का फाइदा मिलता था जब हम अंदोलन किया सरकार को काले कनून जो तीन बने थे वो सस्पेंड करने पड़े वापस नहीं लिये तो इन्हों ने कहा कि आप इनकी निदी यूजना बंद करो 2023 और 24 में और रिकॉर्ड बोर रहा हूं फ्लोर अफ दी हाउस आठ लाख चपन हजार लोगों के किसान निदी यूजना से नाम काट दी गए ये गए ये छोटी बात नहीं है पर कहा गया पर कहा गया कि इनके कागेज इनकंप्लीट थे इसलिए हमने इनके इनके ये खाते कार दिये गए तो पहले आपने कैसे दे दिये साड़े 23 लाख लोगों को मैं चलो ज्यादा कुछ ना कहते हुए मैं आगे एक बात और करनी चाहता हूं सभापती साब ये किसान का हाल है मैं बताना चाहता हूं अभी मैं ते एज नंबर 19 पर पढ़ रहा था कि ये बारतिया न्याएं सनिता जाने की पीनल कोड विल कम इंटू फोर्स इन दा कंट्री फ्रम दा फरस्ट अफ जलाई लोगों को इंसाफ देने के लिए और देश के ग्रैम अंत्री ने लॉइन ओर्डर की बात कही कि पंजाब में लॉइन ओर्डर की सिथी ठीक नहीं है आज से चार पांच महीने पहले मैं आपको ये कहना चाहता हूँ आप लोगों को जस्टिस देने के लिए ये लॉग लेकर आ रहे हैं आप कभी पाकिस्टान की बात करते हैं कभी चाइना की बात करते हैं कभी कुछ और कहते हैं लेकिन मैं आज इस सदन में एक बात कहनी चाहता हूँ सबापती साथ हमारा एक साथी था उसका नाम था सिद्दू मुसेवाला एक अलाकर था दुनिया में उसका नाम था चाहे तमिलाडू हो चाहे मारश्ट्रा हो चाहे कैरला हो चाहे न्यू यूर्क हो उसके गाने पर दुनिया जू मुटती थी और मैं ये भी कहना चाहता हूँ सभापती साथ टाइम स्कुएर न्यू यॉर्क में हर तीसरे दें सिद्दू मुसे वाला बचता है बिल बोर्ड जो बिल बोर्ड दुनिया के सौ गाने उन में से सिद्दू मुसे वाला हर रोज पहले दूसरे तीसरे नंबर पे वो विक्ती रहता है उसके साथ हुआ क्या मैं आज इस सदन को याद करी और बताना चाहता हूँ आपके बाद्यम से क्या हुआ अठाई साल के नौजवान के साथ हम नैशनल स्क्यूरिटी भी बाद करते हैं आप कहते हैं हिंदो साइन में परिंदा भी पर नहीं मार सकता आप ये कहते हैं कि हम हैं चिंता मत कीजिए लेकिन क्या हुआ नौजवान अठाई साल के नौजवान को गोलियों से मार मार कर दस कॉलिया मार कर दिन देहाडे मार दिया गया और मारा जिसने सबापती साथ बहुत से लोग मारे जाते हैं मारा किस पर एक तिहार जेल में बैठा एक गैंगस्टर जिसका नाम लौरेंस विश्णोई है उसने मार कर कहा जेल से इंटर्व्यू दिया और कहा मैंने मारा है मैंने मारा है अभी तो सिद्व मुसे वाला मारा है अभी इसके बाप को भी मरना होगा जेल से इंटर्व्यू दिया आप नैशनल स्क्रेट ली बात करते हैं कब इंसाथ लेगा सिद्दु मुसे वाला को क्या होगा अथाई साल का नोजुआन जिसकी माँ के एक बैठा था एक और बिना शादी के ब्या में हमारे सर पर सेरे बंदे जाते है सेरा बंदी होती है आपके वी होती है डेट बाडी परी से डेट बाडी पर मेरी उस माने सिद्दू मुसे वाले की माने फिर सेरा लेकर आए और अपने बेटे के लाश पर सर पर सेरा बांद के उसकी वदाई गी यह यह हलात हैं आप देश के गिराह मंत्री हैं इंसाफ दिना हैं और जेलों में बैठे ऐसे गैंक्स्टर को आप निकाल के उस परवार को इंसाफ दें लास्ट बात सर एक मिनिट में खतम करूंगा आप सभापती साफ मैं ये इसमें लिखाए पेज नंबर फूर पेज नंबर फूर पॉइंट नंबर फाई क्या लिखाए नाओ माई गम्मेंट इस स्ट्राइविंग तो मेरिक इंडिया थर्ड लार्जेस्ट एक औरूर नंबी इन डवर्ड कैसे बनेगा सब मैं मैं सब उस शेहर से आता हो लोद्याना से जो हיंदोस्तान का कभी कभी एस्ट मेंचस्टर कहा जाता है जिसको आच क्या हलात होगे हैं इंडिस्ट्री के डाइंग इंडिस्ट्री है सर्वाग साइकल इंडस्ट्री है लोग छोड़ छोड़ के कारोबार धिंदा बंद करके आप चले जा रहे हैं लुद्याना छोड़ के ये हालात कर दिये मैं एक छोटी सी उधारें देना चाहता हूँ दस साल में दस साल में हमें सरकार ने कुछ नहीं दिया अगर दिया है हिंदोस्तान की सरकारने लद्याना को सबसे बड़ा शहर है पंजाब का तो कोई खड़ा होकर व्यक्ति बता दे कि हमने ये दिया है मैं क्या कहना चाहता हूँ कि एक साइकल इंडस्ट्री है साथ जा तो चाहिना में साइकल बनता है जा पंजाब में साइकल बनता है चाहिना में साइकल की पॉड़क्शन क्या है आप हरान हो जाओगे आप मेकिन इंडिया की बात करते हो ठाइस से तीस करोड एक साल की चाइना पॉड़क्शन करता है एक साल की ठाइस से तीस करोड लेकिन लोडियाना क्या पडेक्शिन करता है धाई करोन क्यूं? 侏 हमारा सैकल 3500 रपय का शुरुआत में बिखता है लेकिन चाइना का सैकल 300 डालर से शुरु होकर 2 लाट में बिखता है इसका कारण क्या है? मेक in इंडिया wrong policies जब तक ये wrong policies है तब तक हमारा देश तरक्की नहीं कर सकता कैसे तरक्की करेंगे आपकी रॉंग पॉलिसिस की वज़ा से आज हमारी इंडस्ट्री जो लिद्याना की इंडस्ट्री है उसके ये हालात हो गए हैं अंत में एक लाइन में समापत करना चाहता हूँ हमारा भाई चाहरा बहुत आपके लोग बेशक चाहे किसी पार्टी को वोट दो आम अदमी पार्टी को लोगा ने वोट दिया हकाली को दिया कॉंग्रस को दिया बीडेपी वालों को भी दिया लेकिन लेकिन आपस का भाही चाहरा नहीं कभी तूटा इस बार पहली बार राम जी के नाम पर बगवान वक्ताइबू पशिक्ताइबчики नारे से साथ अपनी बात खतम करुगा हमारा भाईचारा काइम रहे, मैं भीजेपी वालों को हाँ जोरकर, हाँ जोरकर गुजारिश करना चाहता हूं देश के परधान मंत्री को, देश के गिराय मंत्री जी को, कि मंगल सूतर की बात नाखरे, थैंक यू, आप कपरिस्तां की बात करे, मैं एक नारे के साथ अपने मंदर मांता, मस्जिद मांती, मंदर मांता, मस्जिद मांती, बात दिया बगवान